नमस्कार दोस्तों, पड़ताल दुनिया भर की में आपका स्वागत है। आज हम आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं इजराइल के खूनी मंसूबों के बारे में, जिसे इजराइल के रक्षा मंत्री कह रहे हैं कि यह नए तरह का युद्ध है। यह नए तरह का युद्ध कितना खौफनाक है कि आपका मोबाइल भी सुरक्षित नहीं है, आपके घर में लगी सोलर लाइट्स भी सुरक्षित नहीं है। जिस तरह से लेबनान को निशाने पे लिया है, लेबनान के एक पॉलिटिकल फॉर्मेशन Hezbollah को निशाने पर लिया है और उस बहाने लेबनान में एक आतंक का साया इजराइल ने फैलाया है। बड़े पैमाने पे जो बम विस्फोट हुए हैं, पेजर में विस्फोट हुआ है, वॉकी टॉकी में विस्फोट हुआ है, सोलर इक्विपमेंट्स में जो विस्फोट हुआ है, वह बता रहा है कि कितना खौफनाक यह युद्ध होता जा रहा है। अभी तक हम देख रहे थे कि इजराइल फिलिस्तीन में जेनोसाइड कर रहा है, लेकिन चूंकि लेबनान और लेबनान में जो Hezbollah है वह फिलिस्तीन की जनता के साथ खड़ा हुआ है, लिहाजा उसे भी इजराइल ने अपने निशाने पे लिया है। लाख टके का सवाल यह है कि इस आतंकी घटना के बाद क्या यह युद्ध और फैलेगा, क्या Iran भी इसमें कूदेगा? इन तमाम सवालों पर हम बात करेंगे प्रबीर पुरकायस्थ से। प्रबीर, जिस तरह से Lebnon में 17, 18 और 19 सितंबर को विस्फोट हुए, pager, walkie talkie, solar equipments, उससे बड़े पैमाने पर तनाव फैल गया है और आशंका जो जताई जा रही है और अब खुलकर आया है कि इजराइल, मोसाद, स्पाई का जो पूरा का पूरा उनका तंत्र है वह लेबनान को निशाने पे ले रहा है। इसकी क्या वजह लगती है और जिस तरह से वहां पे हड़कंप मचा है वह क्या संकेत दे रहा है?
देखिए, पहली तो बात इसकी चर्चा करें कि हुआ क्या। अगर देखें क्या हुआ है, आपने जो कहा पेजर्स जो लोग इस्तेमाल करते एक दूसरे से कम्युनिकेट करने के लिए लिमिटेड होता है। इसमें कहा जा रहा है कि सौ कैरेक्टर तक का मैसेजेस जा सकता था। इसीलिए वो पेजर्स पे गए थे, क्योंकि आप जानते हैं कि फ़ोन्स बड़े पैमाने पे हैक हो सकता है और इसराइल के पास हैक करने के लिए पूरी तंत्र जो आप कह सकते हैं स्पाई तंत्र शामिल है, जो हमारे फ़ोन से यहाँ पे जो भी बात आई थी, पेगासस वाला जो बात आई थी, दुनिया में बहुत सारे देशों के नेताओं के फ़ोन हैक हुए थे उसके ज़रिए।
अभी पेगासस वाला जो सारा था, जी,
तो ये देखते हुए इन्होंने सोचा था कि हमें अपनी जो चीज़ें कम्युनिकेशन है उसको अलग रखने के लिए, सेफ रखने के लिए पेजर्स का इस्तेमाल करें, हम फ़ोन के इस्तेमाल नहीं करेंगे।
यहाँ हम का मतलब है कि Hezbollah, क्योंकि Hezbollah के 5000 पेजर में विस्फोट की बात आ, सामने आई है।
Hezbollah कही जा रही है और विस्फोट कितने हुए, कितने लोग मरे, उसमें बाद में आ रहे हैं। तो एक तो अटैक पेजर्स पे था और कैसे अटैक था उसमें मैं बाद में आऊँगा।
और दूसरा था उसके अगले दिन जो हुआ है, जिसपे भी करीब बीस एक लोग मरे हैं और वो भी 300-400 जगहों पे हुआ है।
जी।
वॉकी टॉकीज थे और भी जो इक्विपमेंट था, रेडियो हो सकता है, तो ऐसे इक्विपमेंट पे विस्फोटक पदार्थ रख दिया गया था और वो विस्फोट हुए सिग्नल से, जो बाहर से सिग्नल ट्रिगर किया गया था।
जी, एक साथ दबाया गया।
मतलब मतलब विस्फोट और ट्रिगर दोनों जो है पेजर्स और इन चीजों में इस वॉकी टॉकीज पे रखा गया था।
जी।
तो ये तो पहली बात है। तो देखें कैसे हो सकता है ये, किसने किया उस पर बाद में आ रहा है, कैसे हो सकता है कि जहां से पेजर आया हो या वॉकी टॉकी से आया हो, वहां सप्लाई चेन होता है, फैक्ट्री में बनती है।
जी।
तो ये दोनों जगह निशाने पे है, कहाँ ये एक्चुअली ये पदार्थ जो है एक्सप्लोसिव पदार्थ वहां पर डाली गई, विस्फोटक पदार्थ डाली गई।
पदार्थ डाला गया। जी।
तो ये जो डाला गया है, ये लगता है कि सप्लाई चेन कॉम्प्रोमाइज था। फैक्ट्री कहाँ है नहीं मालूम। ताइवान की कंपनी है जिसके पास इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी थी, उसकी ट्रेडमार्क थी, जो उन्होंने दिया था हंगरी के कंपनी को।
जी।
हंगरी की कंपनी का सिर्फ एक दफ्तर है और ताला लगा हुआ है, उस पर कोई मिल नहीं रहा है।
जिसपे ताला लगा हुआ है।
और उसकी जो महिला, उसकी एक चेयरमैन या प्रेसिडेंट है, वो इंग्लैंड में पढ़ी हुई है, उसका कोई अभी तक कोई साक्षात्कार किसी से नहीं हुआ है, ना कि उन्होंने कोई पब्लिक कुछ स्टेटमेंट दिया है। तो ये जो है फैक्ट्री में हो या ऑन रूट जब जा रहे थे सप्लाई चेन कहीं पर वो कॉम्प्रोमाइज्ड हो, ये सवाल है।
तो आप कहना चाहते हैं कि जॉर्डन भी इसमें शामिल हो सकता है क्योंकि जॉर्डन में आया था?
नहीं, वो अभी वही मैं बताने जा रहा था। कहा जा रहा है कि सप्लाई जॉर्डन के वहां पर स्टोर हुआ था, इसके बाद वो लेबनान में गया था। तो जॉर्डन क्या इस पे शामिल है, या जॉर्डन में जब ये थे स्टोर में, वहां पर जिसकी स्टोर थी उसने इस पे शामिल हुआ साबोटाज में, ये सवाल है, अभी तक इसके जवाब नहीं है। पर फैक्ट्री कहाँ है अभी तक नहीं मालूम। जॉर्डन में स्टोर हुआ था, बाहर से आया था और इसके बाद लेबनान गया था, ये कहा जा रहा है।
जी।
अभी तक उसमें सबूत के रूप में हमारे पास ये तथ्य नहीं है।
तो इसी तरह से जो वॉकी टॉकी को लेकर भी बात है कि वो जापान के थे और जापान वाली कंपनी दस साल से बंद है।
पर वही है। हाँ, वो सवाल है कि बस बंद है, पर उसका फैक् फैक्ट्रियां चलती है, सप्लाई होती है, उसका इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी किसके पास है, डिज़ाइन किसी के पास है, क्योंकि नाम है, नाम बेच के लोग चलाते हैं।
जी।
तो ये सब सवालात है। क्या ये फर्जी कंपनी थी, ये भी सवाल है। ताइवान कंपनी ने कहा कि हमने इनको बेच दिया है, हमारे सिर्फ आईपी था और कुछ नहीं था। और ये कंपनी इसके बाद अब निशाने पे नहीं आ रहा है, क्योंकि मालूम नहीं क्या है कंपनी, कहाँ गया, क्या हुआ, कहाँ मैन्युफैक्चर हुआ, उसको कोई चीज़ तो नहीं मिल रही।
जी।
साफ है कि ये कॉम्प्रोमाइज्ड सप्लाई चेन, या तो जिस कंपनी ने मैन्युफैक्चर किया वही कंपनी इस इजराइल के साथ शामिल था इस बड़े पैमाने पे डिवाइसेस को सबोटाज करने में। दूसरी पहलू मैं इस आना चाहता हूँ, देखिए ये सिविलियन यूज़ के चीज़ें हैं, ये मिलिट्री यूज़ का नहीं है। पेजर, सेलफोन, वॉकी टॉकी सब, हाँ, सोलर, हाँ ठीक है, पर ये सब सिविलियन यूज़ के लिए होता है और इसीलिए अंतर्राष्ट्रीय कानून के मुताबिक सिविलियन जो इस्तेमाल कर सकते जो चीज़ें, उस पे उसको इस तरह से सबोटाज करना जो है वॉर क्राइम माना जाएगा।
और सोलर भी है आज जो सोलर का।
तो ये युद्ध अपराध है क्योंकि आप सिविलियंस पे वॉर कर रहे हैं या वॉर का जो आपका कोई डिस्क्रिमिनेशन नहीं है, ये मिलिट्री सब फोर्सेस पे कर रहे हैं, सिविलियन इलाके में कर रहे हैं, तो इसको वॉर क्राइम माना जाएगा क्योंकि ये सिविल इक्विपमेंट है।
हम्म, युद्ध अपराध।
तो सिविल इक्विपमेंट को इस तरह से सबोटाज करने में सवाल आएगा।
जी।
अब यूनाइटेड नेशंस की जो सिक्योरिटी काउंसिल में ये बात आएगी, देखा जाएगा कौन क्या स्टैंड लेता है। अब जानते ही यूनाइटेड नेशंस में अल्टीमेटली वीटो पड़ता है अमेरिका का और एक दो यूरोपियन देशों का भी, और उसके लिए इजराइल सिक्योरिटी काउंसिल की रेजोल्यूशन से बच जाता, हर बार बचाया है।
जी। हर बार बचा ही है।
तो ये देखेंगे क्या होता है, पर सवाल है इसमें बड़े पैमाने पे लोग घायल हुए हैं, घर में लोग घायल हुए हैं, बच्चे मरे हैं, परिवार के लोग मरे हैं, मार्केट में हुआ तो मार्केट में लोग मरे हैं, गाड़ी में हुआ तो गाड़ी के एक्सीडेंट हुई और लोग मरे हैं।
जी।
तो इसलिए हताहतों का संख्या सिर्फ जिनको टारगेट किया था Hezbollah के लोगों पे, तो वो नहीं, और भी लोग मरे हैं।
जी। क्योंकि इसमें दो सवाल हैं कि एक तो इसमें जो Iran के राजदूत हैं लेबनान में, वो घायल हुए, उनकी आँख चली गई। दूसरा जो बड़ा सवाल मैं जानना चाहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि दर्शक भी जाने कि Hezbollah को कैसे देखा जाए। ये हम बात कर रहे हैं यहाँ लेबनान की, ये इजराइल है, इजराइल का जेनोसाइड चल रहा है फिलिस्तीन में और उसने लेबनान पर हमला किया। लेबनान में Hezbollah और Hezbollah को जिस तरह से पेश किया जाता है, तो आखिर Hezbollah से क्या दुश्मनी है इजराइल की, यह भी एक बड़ा सवाल है कि और Hezbollah क्योंकि चुनाव में पार्टिसिपेट करता है लेबनान में, तो उसे किस तरह से देखा जाना चाहिए?
देखिए, Hezbollah का इतिहास बड़ा लंबा है क्योंकि एक वक्त इजराइल ने लेबनान को एक हिस्से पे कब्जा कर लिया था और उस हिस्से से वो अपना फौज नहीं हटा रहा था, तो उसके खिलाफ एक लिबरेशन स्ट्रगल लेबनान में चला था, जिसमें एक संगठन Hezbollah भी था, दूसरे संगठन भी थे। वहाँ के कम्युनिस्ट पार्टी भी उसमें संगठन, वो इस संघर्ष में थे। तो ये लड़ाई जो चली है, एक हिसाब से एक लिबरेशन स्ट्रगल यूनाइटेड फ्रंट के तौर पे चला था, उसमें इसराइल को अल्टीमेटली लेबनान छोड़ के भागना पड़ा था। तो इसीलिए Hezbollah की इतिहास लेबनान में बिल्कुल दूसरे दृष्टिकोण से देखी जाती है।
हम्म।
आर्म्ड फोर्स है क्योंकि उन्होंने आर्म लड़ाई इसराइल के खिलाफ किया है और पिछले बार जब जंग हुआ था, जब लेबनान में फिर इसराइल ने अटैक किया था Hezbollah पे करीब एक करीब सत्रह अठारह साल पहले, उस जंग में उनका इरादा था लिटनी नदी है, बॉर्डर को लिटनी नदी तक ले जाएँगे तो ये पार्ट जो है हम इसराइल मिलिट्री कब्जे में कर लेंगे।
जी।
लिटनी नदी अगर है तो उसको क्रॉस करना दिक्कत पड़ेगा।
जी।
तो उस लड़ाई में वो सफल सिर्फ़ नहीं हुए, उनको अल्टीमेटली एक हिसाब से युद्ध विराम करके उससे वहाँ बचना पड़ा, क्योंकि Hezbollah की ताकत, मिलिट्री ताकत पहले से काफ़ी आगे है।
जी। हम्म।
और इस वक्त उनके पास करीब कहते हैं डेढ़ लाख मिसाइल्स है जिसको इसराइल पे दाग सकते हैं, तो मामूली ताकत नहीं है Hezbollah की ताकत।
Hezbollah की। लेकिन एक पॉलिटिकल फॉर्मेशन है जिसको रिकॉग्नाइज करता है लेबनान।
लेबनान सिर्फ़ नहीं, दूसरे मुल्क के भी करते हैं कि ये Hezbollah एक लेजिटिमेट पॉलिटिकल फोर्स लेबनान में है, जो उसकी राजनीतिक पृष्ठभूमि उसका लेबनान है, पर और वहाँ पर सिर्फ़ मिलिट्री नहीं, वो एक्चुअली एक पॉलिटिकल फोर्स सिर्फ़ नहीं, वो अस्पताल चलाता है और भी बहुत सारे संगठन चलाते हैं, तो उसकी सामाजिक वहाँ पर प्रेजेंस है, राजनीतिक प्रेजेंस है और मिलिट्री प्रेजेंस इसलिए है कि लेबनान मिलिट्री ताकत उसकी इतनी नहीं रही। जब लड़ाई हुआ है पैलेस Palestine इशू पे कई बार उनका शिरकत भी हुआ था, इसराइल उसको बड़े आसानी से उसकी जो आर्म फोर्सेस है उसको शिकस्त दिया था। तो इसका रेजिस्टेंस जो है उसकी ऑक्यूपेशन से निकलता है और उससे Hezbollah की मिलिट्री ताकत जो है उससे निकलता है। Hezbollah को एक पॉलिटिकल ऑर्गेनाइजेशन के रूप में सभी देखते हैं। अखबार में क्योंकि अब जानते हैं अमेरिका उसको एक करार दिया है, आतंकवादी करार दिया है, तो वो चीज़ जो है जितने international news एजेंसीज है उसको दोहराते हैं और अब जानते हैं कि न्यूज़ पर और कहीं न कब्जा हो, न्यूज़ पर अभी भी अमेरिका
जी। आतंकवादी संगठन। हम्म। आ, मैंने जानबूझ के इसीलिए सवाल पूछा क्योंकि भारत सहित इंटरनेशनल मीडिया में टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन के तौर पर Hezbollah का नाम आ रहा था। आ,
और वो इसीलिए क्योंकि हमारे न्यूज़ संगठन का कोई प्रेजेंस तो इस वक्त बाहर है नहीं। हम न्यूज़ कलेक्ट देते हैं जो इंटरनेशनल एज, न्यूज़ एजेंसीज है, वो एक दो यूरोपियन है और एक दो अमेरिकन है, एक अंग्रेज़ है, जो भी अमेरिका ने टेक ओवर कर लिया, उनसे हमारी फ़ीड आती है। एपी हो, रॉयटर्स हो और भी एक दो है। तो वो सब देखते हुए हमारे पास इसीलिए Hezbollah पे टेररिस्ट जो है नाम ठप्पा लगा हुआ है।
ठप्पा लगा हुआ है। जी। अब ये बताइए कि जिस तरह का हमला यहाँ पर हुआ है लेबनान में, इजराइल ने किया है और ये साइबर क्राइम है, साइबर वॉर क्राइम है, जिसे इजराइल के डिफेंस मिनिस्टर खुद कह रहे हैं कि ये नया फ़ेज़ है, युद्ध का एक नया दौर है।
मैं इसको साइबर क्राइम नहीं मानता हूँ। ये तो फिजिकली आप चार्जर पे बम रखे हैं, विस्फोटक पदार्थ रखे हैं उनकी वॉकी टॉकीज में, उनकी जो पेजर्स है उसमें, इसको आप साइबर कैसे कह सकते? ये तो पुराने तरीके के बम है।
जी।
विस्फोटक पदार्थ आपका बैग में रख दें, हम उसका एक सिग्नल, वायरलेस सिग्नल से उसका विस्फोट कर दे, साइबर हो गया। साइबर तो इंटरनेट से कुछ होता है, वो होता है, ये होता है, तब साइबर कहते हैं, ठीक है ना।
जी।
ये तो सिग्नल के ज़रिए एक बम विस्फोट हुआ, रिमोट सिग्नल से बम तो हम हर रोज करते हैं, जब भी आपका माइनिंग होता है हम यही करते हैं। तो ये कहाँ से साइबर हो गया? ये कहने के लिए साइबर कह रहे हैं। साइबर जो है इसको नहीं देखना चाहिए। फ़िज़िकल डिवाइस में विस्फोटक पदार्थ रख दिया गया, ये कब कैसे इसको साइबर कहेंगे? फ़िज़िकल बॉम्ब रखा गया, ये मानना पड़ेगा।
जी, तो ये जो फ़िज़िकल बम रखा गया है, इसका मकसद आपको क्या लगता है कि इस तरह से जब पहले ही उसका युद्ध चल रहा है गाजा में चालीस हज़ार से ऊपर लोग मारे जा चुके हैं, एक लाख से करीब टोटल कैजुअलिटीज हैं, उसमें लेबनान क्यों निशाने पर आया और लेबनान और इजराइल के बीच जो शरणार्थी रिफ्यूजी वाला मुद्दा है, क्या वह एक ट्रिगर पॉइंट है इसमें?
देखिए, पहले तो गाजा में इकतालीस हज़ार और एक लाख की जो बात है, ये बहुत कम संख्या है, मान के चलना पड़ेगा, बहुतों का शव नहीं मिला। और इकतालीस हज़ार जो मौत की बात कही जा रही है, जिसका शव मिला है, और कितने दफन हुए हैं बिल्डिंग्स की इमारतों के नीचे ध्वंस होने के बाद, उसका अभी तक अता पता नहीं है।
जी।
तो इसीलिए लैंसेट का दो महीना पहले का आंकड़ा था एक लाख छियासी हजार लोग मर चुके हैं अभी तक।
जी।
बहुत तो मरे हैं भूखमरी से, बीमारी से, इंजरी से, उस वक्त नहीं बाद में मरे हैं।
जी।
तो ये सब लिखा के नंबर्स जो है इस वक्त ढाई लाख के करीब होगा। और जो हद आह जो इंजर्ड इंजर्ड है, जो जिसमें घायल हुए हैं, उनकी संख्या Normally one is to six माना जाता है।
हम्म, घायल लोग हैं। जी।
एक अगर मरा तो छह उसका घायल हुए हैं माना जाता।
घायल होते हैं।
उस हिसाब से देखें तो संख्या बहुत आगे है। भूखमरी से बहुत मरे हैं, बीमारी से बहुत मरे हैं, बच्चे मर रहे हैं जिनके हिसाब नहीं है।
जी। मर रहे हैं। हम्म।
तो तो एक यूएन के मुताबिक ये एक क्या कहेंगे, एक बहुत बड़ा हादसा इस वक्त Palestine में, गाजा में हो रहा है।
जी।
अब ये वेस्ट बैंक में भी चला गया।
जी।
तो सवाल आप कर रहे हैं कि लेबनान में इसको कैसे देखें, तो लेबनान में Hezbollah और इजराइल दोनों एक दूसरे पे बम बमबारी कर रहे हैं, मिसाइल दाग रहे हैं, और इसीलिए भी Hezbollah इसमें शिरकत कर रहा है।
हम्म।
उन्होंने कहा कि गाजा पे जब तक आप ये जंग चलाएंगे तब तक हम हम आपको आराम से रहने नहीं देंगे, हमारे बॉर्डर पे आपके जो मिलिट्री कैंप्स है उसको हम अटैक करेंगे।
जी।
उसके ज़रिए और जब मिलिट्री पे अटैक करते हैं तो वो सिविलियंस पे भी उसका असर पड़ता है। अस्सी हज़ार लोग वहाँ पर इजरायली वो अपने मकान छोड़ के इस वक्त रेफ्यूजी की तरफ इजराइल में है। तो इजराइल सरकार के लिए एक बहुत बड़ा एम्बेरसमेंट है कि हम सबसे शक्तिशाली ताकत है, हम सबको मार रहे हैं, हमारे अस्सी हज़ार लोग बेघर हो गए हैं, उनको हम वापस नहीं भेज पा रहे हैं। तो Hezbollah की जब तक प्रॉब्लम सॉल्व नहीं करेंगे वो हम कुछ नहीं कर पाएंगे। Hezbollah का सीधा शर्त है, आप गाजा में जेनोसाइड बंद कीजिए।
जेनोसाइड बंद कीजिए,
एक जो प्रपोजल हो रही है हर रोज कि आप युद्ध विराम कीजिए, हम बंद हो जाएंगे, पर युद्ध विराम नहीं करेंगे तो हमारा ये चीज चलता रहेगा।
हम्म।
अब युद्ध विराम तो मानने के लिए इसराइल तैयार नहीं है। कई बार बा इस पे आया है कि ये करो तो हो जाएगा, नया शर्त देते हैं। आप जानते हैं कि हर बार जब एक प्रपोजल दिया जाता है तब नेतन्याहू जो प्राइम मिनिस्टर तभी रह सकते हैं जब तक युद्ध चलेगा, नहीं तो उनका ऑलरेडी उनके उनका नहीं उनका पास केस खिलाफ केस है, खिलाफ केस उनको रिजाइन करना पड़ेगा, तो उनको नया शर्त लगाते हैं।
पता कट जाएगा। हम्म। केस के खिलाफ चल रहा है। हम्म।
अब इसराइल में भी बड़े पैमाने पे ये चीज़ आ रही है, लोगों को वापस लाओ जो इस वक्त हिजबुल इसका हमास का हिफाजत में है, उसको आप वापस लाओ। वो मानने के लिए तैयार नहीं कि और एक शर्त लगेंगे और जंग जंग चलना चाहिए। तो उसको देखते हुए Hezbollah भी नहीं बंद करेगा। तो जब तक गाजा में शांति नहीं होगा तो यहाँ पर भी नहीं होगा, ये ये कहा है।
लेबनान भी और Hezbollah भी शांत नहीं होगा।
तो उसके खिलाफ कुछ करने के लिए अब लेबनान और Hezbollah पर निशाना जा रहा है, गाजा छोड़ के या नहीं ये देखना पड़ेगा। अगर वहाँ जंग फैलता है तो इसराइल के लिए दो तरफा जंग होगा, जो गाजा में जंग चल रहा है वहाँ लेबनान और Hezbollah और इनके साथ जंग, और उसके साथ साथ Iran का सवाल भी खड़ा हुआ है, क्योंकि Iran आप जानते ही हैं Iran की प्रेसिडेंट की स्वेरिंग इन के वक्त वहाँ पर इस्माइल हनिये को आ, मारा गया है।
जी। मारा गया था।
तो उसके खिलाफ वो कुछ ना कुछ करेंगे।
हम्म।
Iran में मारा है, तेहरान में मारा है, तो उसके खिलाफ कुछ ना कुछ करेंगे, ये भी उनके सोच में है।
जी। जी।
और वो तब क्या करेंगे, कितना समर्थन करेंगे Hezbollah को, कितना ओपनली करेंगे। सीरिया पे जंग चल रहा है, सीरिया में जुलान हाइट्स को लेके भी सवाल है। तो ये सब देखते हुए इन पूरा इलाके में जंग का एक वातावरण फैलने का संभावना है।
जी।
और israel के लिए एक बड़ी बहुत लगता है कि एक क्या कहेंगे डेथ विश है, क्योंकि इस वक्त एक जंग से उभर नहीं पा रहे हैं, बारी मोर्चे खोलना चाहते हैं, जबकि उनके खुद जनरल, उनका स्टेटमेंट है कुछ दिन पहले कि हमास जीत गया, जो करना चाहता कर लिया, हम हार गए।
जी। और बाकी मोर्चे खोल रहे हैं। जी, एक सीधा सवाल मैं इसमें आपसे पूछना चाहती हूँ कि इजराइल ने जो किया, मोसाद ने जो किया, जो उनकी सीक्रेट स्पाई एजेंसी 8200 जिसका नाम आ रहा है इस पूरे ऑपरेशन में जो लेबनान में किया, बेरूत सहित तमाम जगहों पे, क्या आज की तारीख में जिस तरह से इजराइल ऑपरेट कर रहा है एक टेरर स्टेट के तौर पर, एक टेररिस्ट स्टेट के तौर पर, वह क्या चाह रहा है कि और ज्यादा युद्ध बढ़े, उससे उसके क्या मंसूबे होंगे? क्योंकि यह तय है कि बाकी दुनिया शांत बैठी है इस पर।
देखिए, देश का कोई मंसूबा नहीं होता, इंसान का मंसूबा होता है। तो वहां पर इस वक्त जो नेतृत्व है वो चाहते हैं इस मौके पे हम Palestine के वेस्ट बैंक के भी लोगों को भगा दें, वेस्ट बैंक को गाजा बना दें, और गाजा गाजा की नरसंहार जो हुआ है उससे गाजा के लोग यहाँ से भाग जाएंगे, ये उनका मंसूबा है। तो ये देखते हुए लड़ाई ये समझते एक मौका है, पूरा Palestine को, वेस्ट बैंक को जो टू स्टेट सोल्यूशन था उसको तो खैर तिलांजलि दे ही दिया है उन्होंने, पर उसका साकार करने के लिए यहाँ से पैलेस्टीनियन को मार के भगा देंगे। तो ये इनका मंसूबा है। और उसका दुनिया की जो रवैया है साफ है कि 100 यूनाइटेड नेशंस की जो जनरल काउंसिल के रेजोल्यूशन हुआ है, 123 देश मेरे ख्याल से उन्होंने वोट दिया है इजराइल के खिलाफ, वहाँ पर
जी। हम्म। 124 देशों ने इजराइल के इजराइल के खिलाफ वोट दिया है।
खिलाफ वोट दिया है और मेरे ख्याल से 43 देशों ने एब्सटेन किया, हाँ, भारत भी उसमें शामिल था, और अपोज किया है चौदह देशों ने।
भारत सहित 40, हाँ, भारत सहित 43 देशों ने। जी। 14 देशों ने।
उसके साथ साथ ये भी देखिए, ऐसे मुल्क जो कि नेटो के पार्ट है उन्होंने भी तो एब्सटेन किया, कुछ ने उनके खिलाफ वोट किया, इजराइल के खिलाफ वोट किया।
जी।
तो दुनिया की जो रवैया है वो बदल रही है और यूनाइटेड नेशंस नहीं, सिर्फ International Court of Criminal Court, International Court of Justice, इजराइल के खिलाफ जो केसेस दागे हैं और जो इनके जो लीडरशिप पे जो केसेस बन लगाए हैं, ये खतरनाक उनके लिए पर्सनल नहीं है, पर राजनीतिक रूप में ये दिखाता है धीरे धीरे इजराइल जो है, क्या कहेंगे, आइसोलेट हो जाएगा और जो उसका साथ देगा धीरे धीरे दुनिया के से, दुनिया से आइसोलेट हो जाएगा।
नेतन्याहू पे हम्म।
साउथ अफ्रीका का यही
हश्र हुआ था।
हश्र हुआ था और जिन्होंने सपोर्ट किया था अमेरिका और यूके, यूनाइटेड किंगडम, इंग्लैंड, जो यहाँ भी, भी शामिल है, उनको भी बाद में उनसे हटना पड़ा। वही रास्ता इजराइल भी और Palestine की लोगों की उसी उसी रास्ते पे इस वक्त चल रहे हैं। सवाल यह है उसका कीमत Palestine की जनता चुका रही और वो चुकाते रहेंगे जब तक इजराइल की इस रवैया बदलता नहीं है और शांति के रास्ते पे नहीं आता है।
जी, बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, एक बात बिल्कुल साफ है जो इस नक्शे में उभर कर आ रही है कि यहाँ इजराइल, यहाँ फिलिस्तीन और यहाँ लेबनान और वहाँ Iran. अगर सोचिए कि यह पूरा इलाका युद्ध में ढकेल दिया जाता है और जिस तरह से इजराइल ने तमाम कानूनों का उल्लंघन करते हुए लेबनान में बड़े पैमाने पर नागरिकों को अपने निशाने पे लिया है, इस बड़े पैमाने पर विस्फोट कराया है, 5000 पेजर-वॉकी टॉकी, सोलर, वह हम सब के लिए खतरे की घंटी है। ना भूलिए, इजराइल, मोसाद, पेगासस, भारत तक उसकी आंच आई थी। ये खून जो लग जाता है इस तरह के हमलों का, वह सिर्फ एक इलाके तक सीमित नहीं रहता और इसमें बहुत जरूरी है हस्तक्षेप करना, आवाज उठाना और बोलना कि इजराइल का यह काम एक टेररिस्ट एक्ट है। शुक्रिया। देखिए, लाइक करिए, शेयर कीजिए पड़ताल दुनिया भर की और बने रहिए हमारे साथ जानने के लिए, देखने के लिए कि ये तमाम घटनाएं जो दुनिया भर में हो रही हैं, इनके पर्दे के पीछे की कहानी क्या है। शुक्रिया।